नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। Alka Lamba पर बड़ा एक्शन किया गया। तो Alka Lamba को प्रधानमंत्री Narendra Modi और Yogi Adityanath पर अपमानजनक टिप्पणी और जिस तरीके से उन्होंने भाषा का प्रयोग किया था, अब भारी पड़ गया है। उत्तर प्रदेश में पुलिस ने अब Alka Lamba के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया है और दो जगह एफआईआर दर्ज की गई है, एक लखनऊ के हजरतगंज और दूसरा उन्नाव में। तो Alka Lamba ने जिस तरीके से अपमानजनक टिप्पणी की थी, अपमानजनक भाषा का प्रयोग किया था, अब उन पर भारी पड़ रहा है। तो धारा 504, धारा 505 एक बी, 505 दो और सूचना प्रौद्योगिकी संसाधन अधिनियम 2008 की धारा 67 के तहत मामला दर्ज हो गया। तो जिस तरीके से Alka Lamba ने हेट स्पीच और जिस तरीके से उन्होंने अपशब्द बोला था, इससे ये साफ हो गया था कि लगातार सोशल मीडिया पर और लोगों की प्रतिक्रिया आ रही थी कि Alka Lamba को अरेस्ट किया जाए। लेकिन आपको बता दें कि Congress के नेता होते हुए अभी तक कोई भी प्रतिक्रिया Congress की नहीं आई है और जिस तरीके से Alka Lamba ने शब्दों का प्रयोग किया, ये बहुत ही ज़्यादा अपमानजनक है। जिस तरीके से उन्होंने शब्दों का प्रयोग किया, इससे ये भी दिखाता है कि महिलाओं की छवि किस तरीके से उन्होंने धूमिल की है। और इसी के खिलाफ प्रीति वर्मा ने एफआईआर दर्ज करवाई है और दूसरी एफआईआर उन्नाव में दर्ज की गई है। आपको बता दें कि Alka Lamba Congress की नेता है और जिस तरीके से ये हेट स्पीच और इस तरीके के अपमानजनक भाषा का प्रयोग करती हैं, Congress अभी तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही। वहीं आपको बता दें किस तरीके से Arnab goswami पर सिर्फ और सिर्फ एंटोनियो माइनो यानी Sonia Gandhi का जो रियल नाम है वो लेने पर 200 से ज़्यादा एफआईआर दर्ज हो जाती हैं। और वहाँ कहते हैं कि Sonia Gandhi की जो उनकी मान सम्मान है उसको ठोस पहुंचाया गया है, मानहानि का मुकदमा लगा दिया जाता है। तो Alka Lamba ये इसलिए करती हूँ क्योंकि जिस तरीके से Congress Sonia Gandhi और Priyanka Gandhi वाड्रा और Congress में Rahul Gandhi हैं, अगर उन पर कोई कुछ भी सवाल खड़े करता तुरंत उस पर एफआईआर हो जाती है। इस पर जब पंकज पूनिया ने किस तरीके से अभद्र भाषा का प्रयोग किया था उस पर भी Congress मौन रही है और अब Alka Lamba पर भी मौन रही है। तो इस पर सोशल मीडिया पर लगातार लोग उनको अरेस्ट करने की मांग कर रहे थे। लोगों का कहना था कि Alka Lamba के शब्द जो हैं, जो उन्होंने बोला है कि तुम्हारे मुँह पर थूकती हूँ, ये शब्द हर भारतीय के लिए है जिन्होंने अपने अमूल्य वोट देकर Modi जी को प्रधानमंत्री और Yogi Adityanath को मुख्यमंत्री बनाया है। अब हमें ये तय करना है कि जिसकी मानसिक संतुलन उसके बस में नहीं है उसका क्या करना चाहिए। ऐसे लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है लगातार। आपको बता दें कि शाजिया इल्मी ने भी इस पर टिप्पणी की है, उन्होंने इस पर पलटवार किया और उन्होंने कहा कि अपनी अभद्र सोच को जो अपने प्रधानमंत्री और Yogi Adityanath जी के बारे में आपने जो व्यक्त किया है उसे बेटी के सम्मान और जैसे लफ्ज का हिजाब ना पहनाएं, ये सुविधाजनक लैंगिक समानता के खोखले पाठ आपकी भद्दी मानसिकता दर्शाती है। नारी होने का फायदा उठाकर आप पुरुषों के सम्मान की धज्जियां नहीं उड़ा सकती हैं।
समझ में आया मैडम? तो ये शाजिया इल्मी है जो BJP की नेता है और किस तरीके से उन्होंने पलटवार किया है। Congress ऐसे मुद्दों पर मौन हो जाती है जब ऐसे नेता आकर सामने बोलते हैं, तो इसका मतलब यही समझ में आता है कि Congress इसमें समर्थन करती है और Alka Lamba जैसे नेता सिर्फ और सिर्फ चाटुकारिता की वजह से ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि हम Congress के हितैषी हैं और अपनी पैठ बनाने की कोशिश में ये ऐसी भाषा का प्रयोग करते हैं अपनी राजनीति चमकाने के लिए, क्योंकि सबको पता है कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी में इनका कोई वजूद नहीं बचा था। करारी हार के बाद इनके पास कोई रास्ता नहीं बचा था और जिसके बाद इन्होंने Congress का दामन थामा था और उसके बाद से ही ये लगातार ऐसी अभद्र और अपमानजनक भाषा बोलती आई हैं। इससे पहले इन्होंने स्मृति ईरानी को भी अभद्र भाषा का उनके लिए प्रयोग किया था, उनको भी दोगला जैसे शब्द का प्रयोग किया था उनके लिए। जब उन्होंने Rahul Gandhi के बयान रेप इन India का विरोध किया था तब इन्होंने स्मृति ईरानी पर भी इस तरीके की भाषा का प्रयोग किया था। लेकिन जिस तरीके से आज इन्होंने किया है, अब ये जनता ही जवाब दे रही है। आपने देखा कि किस तरीके से दो जगह पर एफआईआर दर्ज हो गई है और इससे पहले लोग इसकी मांग करते आ रहे थे कि Alka Lamba को अरेस्ट करिए, क्योंकि इस तरीके की भाषा शोभनीय नहीं है। और ये प्रीति वर्मा ने भी इस बात को कहा है कि जिस तरीके से इन्होंने भाषा का प्रयोग किया है ये बच्चों के लिए और जो हमारी युवा पीढ़ी है उसके लिए भी खतरनाक है, साथ में महिलाओं की छवि भी धूमिल करने की बात है। वहीं आपको बता दें कि एक यूजर है सविता भदौरिया, उन्होंने भी ये कहा है कि जब Alka Lamba ने चुनाव में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता को थप्पड़ मारा था तब Congress ने खूब पीठ थपथपाई थी, लेकिन जब आज वो इस तरीके की नीच हरकत करती हैं तो आपने अपने मुंह में दही क्यों जमा रखा है? कि आपको नहीं लगता कि देश के प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री के लिए बोली गई घटिया बात के लिए आपको नसीहत देनी चाहिए Alka Lamba को? तो जिस तरीके से उन्होंने ये भाषा का प्रयोग किया, इससे पहले आपको बता दें कि लोगों का कहना है, जो Congress के नेता हैं वो कह रहे हैं कि गांधीवादी है Alka Lamba और मैं Alka Lamba को सपोर्ट करता हूं, इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि Congress इस बात को सपोर्ट कर रही है और उनका कहना है कि वो गांधीवादी है, लेकिन ऐसे लोग कभी भी गांधीवादी नहीं हो सकते। ये डुप्लीकेट गांधी हैं जो सिर्फ और सिर्फ ऐसी मानसिकता रखते हैं। ये सवाल तो ये आरएसएस पर और BJP पर उठाते हैं, लेकिन इनकी जो मानसिकता है किस तरीके से है, Sonia Gandhi ने भी इससे पहले मौत का सौदागर कहा था और वहीं पर अगर arnab goswami उन पर कोई सवाल उठाते हैं तो उन पर एफआईआर दर्ज की जाती है। तमाम ऐसे पत्रकार हैं, सुशांत सिन्हा जैसे पत्रकार और भी कई ऐसे अमीश देवगन और सुधीर चौधरी जैसे पत्रकार हैं जिन पर इन्होंने एफआईआर करवाई। इससे ये मानसिकता दिखती है कि जिस तरीके से Congress प्रधानमंत्री Narendra Modi को हिटलर कहती है, लेकिन तानाशाही उसकी चलती है, उनके नेता कुछ भी बोल सकते हैं किसी को, और जिस तरीके से इन्होंने भाषा का प्रयोग किया ये बहुत ज़्यादा अशोभनीय है और अभद्र भाषा है, लेकिन Congress इस पर अभी तक कोई जवाब नहीं दे रही है, ना ही Alka Lamba को पार्टी से निलंबित कर रही है। इससे पहले जब अदिति सिंह ने पार्टी की पोल खोली थी कि किस तरीके से वो मजाक कर रही थी प्रवासी मजदूरों के साथ, उस पर तुरंत उन्होंने कार्रवाई की। लेकिन इससे पहले पंकज पुनिया जैसे और Alka Lamba जैसे जो इनके नेता हैं उनको ये पूरी तरीके से सपोर्ट करती है, उनके बारे में कुछ भी बोलने से कतराती है। इसका मतलब यही है कि Congress की मानसिकता किस तरीके से है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath पर जिस तरीके से टिप्पणी की जाती है, जिनको जनता ने उस पद तक पहुंचाया है और बिठाया है, 130 करोड़ जनता ने चुनकर प्रधानमंत्री Narendra Modi को एक प्रधानमंत्री बनाया है, सर्वोच्च पद पर आसीन है, उसके बावजूद भी किस तरीके की भाषा ये प्रयोग करती हैं, इससे ये दिखता है कि सिर्फ और सिर्फ ये बौखलाहट है और ये विपक्ष में होने के साथ आलोचना कर सकती हैं, लेकिन इस तरीके के जिस तरीके से ये गाली गलौज करती हैं, इससे पहले भी इन्होंने कई ऐसे सम्मानित पुरुषों के साथ भी ऐसा किया हुआ है और जब इन पर बात आती है तो ये तुरंत एफआईआर करती हैं। आपको पता होगा किस तरीके से जब इन पर फेसबुक पर किसी ने कमेंट किया था तो उस पर इन्होंने तुरंत एफआईआर करवा दिया था, लेकिन अब ये जिस तरीके से भाषा प्रयोग कर रही है और बोल रही है कि मैं रेप के खिलाफ हूँ और बच्चियों के साथ खड़ी हूँ, मैं एक माँ हूँ इसलिए मैं खड़ी रहूँगी, लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके की इन्होंने भाषा प्रयोग की है इससे ये बिल्कुल समझ में नहीं आती। ये महिलाओं के साथ, ये बेटियों के साथ खड़ी हुई हैं, क्योंकि ये जो काम कर रही हैं ये सिर्फ और सिर्फ नफरत घोलने का काम है। इससे पहले हमने देखा था कि इन्हीं लोगों की वजह से जो सोशल मीडिया पर हेट फैलाते हैं, किस तरीके से Yogi Adityanath को धमकी दी गई जान से मारने की, बम से उड़ाने की, तो ये सारी चीज़ें दिखाती हैं कि ऐसे ही लोग होते हैं जो सोशल मीडिया पर अपने वक्तव्य देते हैं, इस तरीके के भड़काऊ बयान देते हैं। उसके बाद जनता, जो भोली भाली जनता है, अगर उस पर कोई असर पड़ता है, जो लोग हैं जो इनसे प्रभावित होते हैं और ये लोग ही आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं और ऐसे ही लोग हैं जो अपनी राजनीति चमकाने के लिए किसी भी हद से गुजर जाते हैं। आपको बता दें कि विनोद सोनकर ने भी इसका विरोध किया। उन्होंने कहा कि मर्यादा लांघना Congress में आके सीखा या आम आदमी पार्टी से सीख कर आई थी। Alka Lamba पर उन्होंने सवाल किया और कहा कि शायद मर्यादा लांघना सीख लिया था इसलिए Congress ने आपको ले लिया। तो उन्होंने Congress पर भी सवाल उठाया है कि मर्यादा लांघना उन्होंने सीख लिया था इसीलिए Congress ने लिया है, यानी कि Congress ने फुल सपोर्ट किया और ऐसे नेताओं को इसीलिए रखा है ताकि वो ऐसी भाषा का प्रयोग कर सके और ऐसे जो पदासीन है सर्वोच्च पद पर उनको उनके खिलाफ ऐसी भाषा का प्रयोग कर सके। साथ में आपको बताते हैं कि संगीता कुमारी सिंह दियो हैं जिन्होंने इसका विरोध किया और उन्होंने कहा कि राजनीति में नेताओं पर कटाक्ष और शब्दों के प्रहार होते रहते हैं, लेकिन राजनीति में विरोध करने का एक सभ्य तरीका होता है, लेकिन जिस तरीके से Alka Lamba ने टिप्पणी की है वो अमर्यादित है, उनके बयान बचकाने होते हैं। तो जैसे कि हमने आपको बताया कि पहले भी Alka Lamba ऐसा काम कर चुकी हैं, वो हर किसी के लिए जब कोई नॉर्मल बातें भी होती हैं उसमें वो गाली गलौज करके बातें करती हैं। तो इससे ये साफ नज़र आता है कि ये सामाजिक कार्यकर्ता या कोई भी ये समाज सेवक नहीं हो सकते। ये ऐसे लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ छोटी ओछी मानसिकता के लोग हैं और ये राजनीति में चमकने के लिए अपने जो आका है उनको खुश करने के लिए ऐसी हरकतें करते हैं। क्योंकि जिस Sonia Gandhi, Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi वाड्रा के लिए ये ऐसा काम करती हैं, क्योंकि हमने देखा था कि जब Rahul Gandhi पर स्मृति ईरानी ने विरोध जताया था, उनका जो बयान आया था, अमर्यादित बयान आया था, उस पर विरोध जताया था, तब इन्होंने स्मृति ईरानी के लिए भी ऐसे अपशब्द बोले थे। तो इससे ये नज़र आता है कि सिर्फ और सिर्फ Congress के जो सर्वोच्च नेता हैं, जो पार्टी के अध्यक्ष हैं और जो उपाध्यक्ष हैं उनको खुश करने के लिए ऐसी हरकतें करती हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से इनको नकारा है, इससे पहले भी हमने देखा था कि आम आदमी पार्टी ने पूरी तरीके से इनको ठुकरा दिया था, जिसके बाद इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा था Congress में जाने के लिए, इसीलिए Congress में आई। और अब अपनी राजनीति, क्योंकि जनता ने जिस तरीके से इनको दुत्कारा, इससे ये समझ में आ गया कि अब इनकी पैठ कहीं है नहीं, इनका कोई वजूद है नहीं, इसी वजह से कोई पद पाने के लिए या उनको खुश करने के लिए ऐसी भाषा का प्रयोग करती हैं राजनीति में बने रहने के लिए, क्योंकि ये सबको पता है कि अगर आकाओं को अगर वो खुश करेंगी तो शायद उनको बड़े पद या उनको अहमियत दी जाए पार्टी में, क्योंकि इससे पहले इनको आम आदमी पार्टी में कोई अहमियत नहीं दी जाती थी। तो यहाँ तक कि व्हाट्सएप ग्रुप और मीटिंग से भी बेदखल कर दिया गया था, पूरा वजूद इनका खत्म हो गया था। इसके बाद इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा था Congress में जाने, और Congress में भी जाकर इनके हालात सबने देखा कि जनता ने किस तरीके से इनको दुत्कारा। उसके बाद भी ये ऐसी भाषा का प्रयोग कर रही हैं, ऐसी लगातार सोशल मीडिया पर हेट स्पीच देती आ रही हैं। तो ये मकसद इनका साफ नज़र आ रहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ Congress के Sonia Gandhi और Rahul Gandhi को खुश करने के लिए, ताकि वो इनसे खुश होते रहें और इनको बड़े-बड़े पद या जो इनकी राजनीति है वो चमकती रहे, इसी वजह से ऐसी हरकतें करती हैं। तो शिवदास नाम के यूज़र हैं जिन्होंने ये लिखा है, उन्होंने कहा है कि Alka Lamba राजनीति की राखी सावंत हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये बयान देती आ रही हैं, जिस तरीके से इन्होंने भाषा का प्रयोग किया, इससे ये साफ नज़र आता है ये लाइमलाइट में बने रहने के लिए, जैसे कि मैंने बताया, ये हरकतें करती हैं। और ये हूबहू ये चीज़ शिवदास यूज़र हैं जो ट्विटर पे उन्होंने ये लिखा है और उन्होंने कहा कि राजनीति में अपनी हवस के चक्कर में किसी भी हद तक गिर सकती हैं, ये अपने आप में शीला दीक्षित को देखती हैं, लेकिन ये राजनीति की राखी सावंत हैं और ये लाइमलाइट में रहने के लिए कुछ ना कुछ लटके झटके करती रहती हैं। तो जिस तरीके से ये अपने बयानों के लिए ये चर्चा में रहती हैं, क्योंकि हमने आपको बताया कि ये एक बार नहीं है, इससे पहले कई ऐसे बार इन्होंने ऐसी हरकतें की है, चाहे वो सम्मानित लोग हैं, जो खिलाड़ी हैं, उनके साथ भी इन्होंने ऐसी बदसलूकी की थी, उनके साथ भी उन्होंने ऐसे अपमानजनक यानी पर्सनल टिप्पणी करते हुए अभद्र भाषा का प्रयोग किया था और अब इनको इसकी सज़ा मिल गई है। दो जगह पर एफआईआर दर्ज हो गई है। तो Alka Lamba को अब समझ जाना चाहिए कि अब राजनीति में ये गंदी और ओछी राजनीति नहीं चलेगी। अगर आपको किसी की आलोचना करना है तो मर्यादा में रहकर करें। आज कोई अगर मौत का सौदागर या फिर ऐसी भाषा का प्रयोग करता है तो तुरंत उस पर कार्रवाई होगी। और आज की जनता जागरूक है, जिस तरीके से जनता ने इसके इनके खिलाफ एकजुट होकर आवाज़ उठाई थी, अब एफआईआर दर्ज हो गई है और जल्द ही Alka Lamba अरेस्ट हो सकती हैं, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने बयान दिए हैं ये काफ़ी अशोभनीय है। इससे पहले हमने देखा था सिर्फ और सिर्फ रियल नाम लेने के बाद 12 घंटे से ज़्यादा पूछताछ हुई थी। तो अब लोगों की ये मांग है कि Alka Lamba को अरेस्ट करना चाहिए, क्योंकि पंकज पुनिया पर जिस तरीके से कार्रवाई हुई वही कार्रवाई Alka Lamba पर भी होनी चाहिए।